स्टार्ट करते हैं। तो कहाँ तक हो गया था बोलो? हाँ, ट्रिपल बॉन्ड हुआ था, ट्रिपल बॉन्ड तक कंप्लीट हो गया था। एक क्वेश्चन दिए थे शायद, क्या क्वेश्चन था? कार्बोनेट आयन को आपको ड्रॉ करना था कि कार्बोनेट आयन किस तरीके से बनेगा, ठीक है। बाकी आप लोग का तो कोई दिक्कत है ये नहीं है, कभी आए कभी नहीं आए, कभी एब्सेंट हो गए, कभी उसके बाद से फिर कहिएगा कि बुझा नहीं रहा है, है कि नहीं, मुंडी के ऊपर से जा रहा है। और कौन कौन एब्सेंट था कल? बस हो गया कांड, है कि नहीं। और कोई लड़का आता है ना, बहुत सारा बच्चा को तो हम जैसे इस मंथ में बहुत सारा बच्चा आता है ट्वेल्थ वाला, तो हम उसको एक ही बात बोलते हैं, बाबू बैठ लो क्लास में, समझ में आ गया तो ठीक है, नहीं समझ में आया तो चुपचाप क्या करना है, मुंह बंद करना है, सीधे निकल लेना है। बात समझे? क्योंकि हो, होता क्या है ना, गलती उसकी रहती है। एलेवेंथ पढ़ा नहीं, ट्वेल्थ भी आधा पढ़ा नहीं, आया मेरे पास कि सर समझा दीजिए। तो केमिस्ट्री ऐसा सब्जेक्ट है, आप ही देख लो कितना दिन से आप पढ़ रहे हो, यही चैप्टर है। कोई ऐसा लड़का है कि सर लुईस स्ट्रक्चर में पहला दिन उसका आया, बना पाएगा? कार्बोनेट का स्ट्रक्चर देंगे, एन एच फोर का स्ट्रक्चर देंगे, एन एच फोर प्लस का, बना पाएगा? नहीं बना पाएगा, है कि नहीं? चार लेक्चर आप पढ़ चुके हो तो ऑब्वियस सा बात है कोई नया बंदा आएगा तो कितना देर का उसका मेहनत छूटा है, चार घंटा का मेहनत छूटा है। यानी आप तक पहुंचने के लिए उसको कितना मेहनत करना पड़ेगा, चार घंटा। ये मेहनत ही है ना, क्लास में बैठ करके सुन रहे हो क्या है, मेहनत है। घर से निकल के आ रहे हो क्या है, ये मेहनत है। मेहनत खाली वही नहीं है कि एगो टेबल पे बैठ गए और सामने किताब खोल रही है, उसको इसे इसे रीडिंग मार रही हैं या कोई सवाल कर रहे हैं, खाली यही में इतना ही मेहनत नहीं है। सबसे बड़ा मेहनत क्या होता है, क्लास में आना, आकर के बैठना, वो भी अपना घर से आना, सबसे बड़ी मेहनत है। बात समझे? घर परिवार छोड़ करके आना मेहनत का काम है। ध्यान दोगे यहां पे समझना। तो लास्ट लेक्चर में याद करो, सर को पिंक बड़ा पसंद है, नहीं है? आते तो पिंक रहता है, हम इसको जो है फिर सफेद और हरा करते हैं। ओ क्या रसिया से एमबीबीएस करने का तो?
आज चलो कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा हुआ वो तो मार में है ना, रसिया यूक्रेन में। मैं कोई ठो बेचारा बढ़िया साइड का गया था सर यूक्रेन में एमबीबीएस करने, कहा कि इतना पैसा लगा के आए हैं ऐसे थोड़े ना चल जाएंगे। तले रसिया वाला गिरा, हॉस्टल के बगल में था पानी टंकी, उसके ऊपर बम गिरा, तो ऐसे ही फोन किया कि हाँ पापा आ रहे हैं अगले दिन। बेचारा जैसे तैसे जान बचा के जो है पता नहीं कोई कंट्री के बॉर्डर पे भागा, वहां से फिर वो अंदर लिया, उसके बाद से इंडियन काउंसलेट का आदमी उसको फिर हाँ फ्लाइट से जो है इंडिया आया। वाह रुकवादी पापा। आगे बढ़ते हैं। हाँ तो किसका था बाबू? पापा ने वाह रुकवादी। हाँ है कि नहीं? हाँ, वो रूस जो है, रूस है यूक्रेन वार रोकने वाला है। हाँ हाँ, मार को व्लादिमीर पुतिन वहाँ जो है वो लंबा खींच रहा है, जानबूझ के लंबा खींच रहा है, है कि नहीं? तो दो इलेक्ट्रॉन को क्या करना है आपको? ऐड कर देना। दो इलेक्ट्रॉन को क्या कर देना है? ऐड करना। आपको ऑक्टेट कंप्लीट करवाना है। क्या कंप्लीट करवाना है? ऑक्टेट। तो कोई ऐसा था जो इसको किया था, नहीं हो पा रहा, अफसोस, बहुत बड़ा अफसोस। रामराज मोड़ पे करवाए थे तो एक लड़का किया, उसको सौ रुपया भी हम दिए। हाँ चलो, लेकिन अब नहीं दे पाएंगे क्योंकि कल दिए थे ना। ध्यान दोगे तो ये तीन कार्बन, एक कार्बन और तीन क्या है? ऑक्सीजन है। समझ पा रहे हो बात को? तो एक काम करते हैं, इसको एक इलेक्ट्रॉन दे दिए, कितना हो गया? सात हो गया क्या? इसको एक इलेक्ट्रॉन शेयर करा दिए, कितना हो गया? सात इलेक्ट्रॉन हो गया। अब ये भाई साहब इनको भी एक इलेक्ट्रॉन दे दिए, कितना हो गया? सात इलेक्ट्रॉन हो गया। तो एक काम करो, एक इनको क्या कर दो, दे दो, कितना हो गया? इस ऑक्सीजन का काम खत्म हो गया, आठ इलेक्ट्रॉन इनका हो चुका है। काउंट करो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। कार्बन को जरा चेक करो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, इनका भी आठ क्या हो चुका है? कंप्लीट हो चुका है। किनका नहीं कंप्लीट हुआ है? एक इनका नहीं कंप्लीट हुआ है और एक इनका नहीं कंप्लीट हुआ है। तो कैसे कंप्लीट कराएंगे, ध्यान दीजिएगा। तो यहां पे क्या आपको दे रखा है, दो ठो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन भी आपको दे के रखा हुआ है क्या, इसी दिन रात के लिए दिया हुआ है ताकि आप क्या कर सको, बोलो, आप ऑक्टेट कंप्लीट करा सको। तो एक इलेक्ट्रॉन आप यहां लाओगे यहाँ आते ही क्या हो गया? बोलो, ये आठ कंप्लीट हो गया क्या? और आते ही कौन सा चार्ज आ जाएगा? माइनस। इलेक्ट्रॉन आएगा तो कौन सा चार्ज हो जाता है? माइनस। अब यहाँ पे देखो, एक और इलेक्ट्रॉन है क्या? उसको भी यहाँ दे दिए, आते ही कौन सा चार्ज हो गया? माइनस। तो ये हो गया CO3 to minus का स्ट्रक्चर, जहाँ पे एक माइनस एक ऑक्सीजन पे, दूसरा माइनस दूसरे ऑक्सीजन पे, और ऑक्टेट क्या हो रहा है आपका? ऑक्टेट जो है वो कंप्लीट हो रहा है। तो क्या सबका अट्ठा कंप्लीट हो गया है क्या? सबका अट्ठा कंप्लीट हो चुका है। कोई दिक्कत यहाँ पे? बोलिए, कोई प्रॉब्लम? बोलिए, कोई दिक्कत? ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो ये आठ कंप्लीट हो चुका। इसको बोलते हैं कार्बोनेट आयन। क्या बोलते हैं? कार्बोनेट आयंस बोलते हैं। समझ पा रहे हो बात को? कार्बोनेट आयन। ठीक है, कोई प्रॉब्लम? बोलिएगा, कोई दिक्कत? ठीक है, आगे अब हम लोग एक दो ठो और कंपाउंड के बारे में जरा सा समझते हैं। इसको जरा सा बताओ, OH माइनस का स्ट्रक्चर क्या करना है आपको? ड्रॉ करना है। ड्रॉ कर पाओगे? हाइड्रोक्साइड आयन इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हाइड्रोक्साइड आयन बोलते हैं। बेस के लिए ये क्या होता है? जिम्मेवार होता है। तो जरा OH माइनस का जरा बताओ क्या क्या है इसमें? एक ऑक्सीजन है, एक हाइड्रोजन है और एक बाहर से इलेक्ट्रॉन क्या किया है आपने? एक बाहर से इलेक्ट्रॉन आपने दे के रखे हुआ है। क्या होगा बताओ? कोई बना सकता है? ऑक्सीजन है, कितना होता है ऑक्सीजन में बाबू? बोलो, छह गो होता है। और हाइड्रोजन में कितना होता है? एक। हाइड्रोजन को डुएट कंप्लीट कराना है, ये आपने कंप्लीट करा लिया इसका डुएट। और ऑक्सीजन का कितना हो गया? सात हो गया। तो अब क्या करोगे? एक इलेक्ट्रॉन ला करके क्या कर दोगे? यहाँ पे सेट कर दोगे। ऑक्सीजन के ऊपर क्या आ जाएगा? माइनस चार्ज। तो ये क्या हो गया आपका? ये हाइड्रोक्साइड आयन हो गया। कल बनाए थे अमोनियम आयन, क्या बोलते हैं इसको? अमोनियम आयन, अमोनियम आयन। तो क्या है इसमें? नाइट्रोजन है और हाइड्रोजन कितना है बाबू? चार हाइड्रोजन है। और क्या कह रहा है? प्लस चार्ज। क्या कह रहा है? प्लस, एक प्लस चार्ज है। इसका मतलब क्या है? इलेक्ट्रॉन रिमूव किया गया है। इलेक्ट्रॉन रिमूव होता है तो क्या हो जाता है? प्लस चार्ज होता है ना।
याद करो बोरोन वाला कितना एक्सटेंसिवली पढ़ाए थे, है कि नहीं? एक लड़का था बेचारा, कोटा गया और बेसिक्स उसका क्लियर था ही नहीं, उसको बड़ी तो जब पढ़ा यहाँ से जीरो से पढ़ा तो उसको बाकी सारी चीजें क्या हो गई, कॉन्सेप्ट जो है उसका क्लियर हो गया। बाकी जगह पे क्या होता है ना, आपको एक टाइम फिक्स रहता है, मास्टर सबको एक टाइम फिक्स दे देता है, कहता है इतना टाइम में आपको क्या करना है, सिलेबस कुरमलाल कर देना है, समझ पा रहे हो? तो इतना फास्ट पढ़ाता है कि बच्चा सबके खोपड़ी से ऊपर निकलता है। नतीजा ये होता है कि बच्चा ना कुछ सीख पाता है, खाली सिलेबस उसका क्या रहता है, पोथा बना करके रखता है, वो पढ़ता है, कुछ बुझाता हो जाता है नहीं है, नीट वीट होने वाला रहता नहीं है। कुछ बच्चा जो थोड़ा सा पढ़ने में तेज है या जो लड़का जो थोड़ा सा कॉन्सेप्ट जिसका साइड से कहीं से पढ़ रहा है उसका क्लियर रहता है, उन लोगों का होता है। ऐसे भी सिलेक्शन रेशियो क्या हो सबसे कम रहता है। भाई एक लाख लड़का आप पढ़ा रहे हैं, है कि नहीं, उसमें से 500 बच्चा निकल गया तो क्या होगा परसेंटेज उसका, फिर भी तो बहुत कम है ना आप जितना पढ़ा रहे हो, है कि नहीं? ध्यान दीजिएगा, यहां पे ध्यान दोगे, अमोनियम क्या है, अमोनियम कितना है बोलो, पांच है क्या? यहां पे देखो हाइड्रोजन कितना है, एक दो तीन और ये चार, इसका दो हो गया है क्या, कितना, इसका दो, इसका दो कंप्लीट, इनका भी दो कंप्लीट, डुएट कंप्लीट, और इसका भी क्या हो गया, डुएट कंप्लीट। नाइट्रोजन को जरा चेक करो कितना है नाइट्रोजन का, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, नौ हो गया है नाइट्रोजन का। यानी घर में जितना लोग है आठ लोग मैक्सिमम रख सकते हो। आठ से क्या हो गया, आठ से ज्यादा हो गया है, आठ से क्या हो गया है, ज्यादा हो गया, तो रह पाएगा, रख पाओगे? नहीं रख पाओगे। तो क्या कहोगे कि आपका जरूरत अरे इलेक्ट्रॉन तुम्हारी जरूरत नहीं है, निकल जा, चला जा चौधरी के। ध्यान दीजिएगा क्या होगा, प्लस हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन निकलते ही क्या होगा, प्लस हो गया, आठ हो गया क्या, आठ हो चुका है। समझ पा रहे हो बात को, कोई दिक्कत? तो ये हो गया अमोनियम आयन। क्या हो गया, अमोनियम आयन। और प्लस चार्ज कहाँ पे है, हाइड्रोजन के ऊपर है। कोई दिक्कत बोलिए। अब थोड़ा सा हम लोग अपने थोड़ा सा क्वेश्चन ऐसा करते हैं जो थोड़ा सा लेवल अप वाला हो। चलो यहाँ तक कोई दिक्कत? इसके पहले जितना लेक्चर पढ़ाए हैं उसमें किसी को कोई दिक्कत, किसी तरीके का तकलीफ? ठीक है, अब हम लोग कुछ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर पे आवेंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, समझिएगा कौन कौन सा बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स है, इसको जरा सा समझिएगा। ठीक है, कई दिन से कह रहे थे एब्सेंट मत होइए, एब्सेंट मत होइए, फिर भी आप लोग जो है बीच में जो है गोला मार दे रहे हैं। गोला मार दे रहे तो लेक्चरवा कम से कम क्या कर लो, लेक्चरवा कम से कम देख लो, वो भी नहीं देखना है। आ कको आदमी नवाबी आकर के बतियाता है कि पीछे का छूटा हुआ है, हमको तो लेक्चर देखो, तो पीछे का छूटा हुआ है, पैसा भी कम लीजिए, आप बैठा के पढ़ाइए भी, ठीक है, और एब्सेंट भी बीच बीच में करेंगे। मतलब मास्टर समझे हो कि मीराबाई समझे हो, हैं कि घुंघरू बांध मास्टर आ थिरकन दिखा, ऐसा होगा? ऐसा तो नहीं होगा। और कको को आता है सब ट्वेल्थ में, कहता है सब पंद्रह मिनट टाइम दे दीजिए, पंद्रह मिनट हमको नहीं देंगे, भाग, पंद्रह मिनट का टाइम दे दीजिए। क्या है तो हमको क्या करना है, हाँ समझना है। हम कहते हो इतना दिन से तुम क्या कर रहे थे, तुम सितंबर के महीना में आओ ट्वेल्थ पढ़ने के लिए, आप कहोगे कि समझना है पंद्रह मिनट टाइम, इतना दिन से कहाँ थे, किस गुफा में सो रहे थे कि आंख खुला है तुम्हारा आज? अब मास्टर को मतलब ये समझे हुआ, यहाँ पे तो पैसा देंगे खाक भर और नाच देखेंगे रात भर, है कि नहीं? तुम लोग क्या समझ रहे हो कि मास्टर इन सब चीजों से अनजान है, हैं? समाज में क्या चल रहा है मास्टर को पता नहीं है? मास्टर तुम्हारे से चार हाथ आगे है। खराब चीजों को अच्छा कर देना है, अच्छा चीजों को खराब कर देना मेरा स्पेशलिटी है, है कि नहीं? ध्यान दोगे, यहां पे समझना है सारा क्या क्या मीम चल रहा है मार्केट में सब। क्या क्या अपने जमाना में हम, अगर हम मेरे जमाने में सब इंस्टाग्राम वगैरह होता ना, फेसबुक तो था, ये सब आ गया होता, मीम वगैरह कुछ एडिटिंग टूल आ गया होता, तब हम दिखाते हैं कि मीम कैसे बनाते हैं, है कि नहीं? यहाँ पे ध्यान दीजिए, ओ थ्री बनाना है, क्या है ये? ओजोन लेयर है। कौन सा लेयर है बाबू? ओजोन। ओजोन गैस है, लेयर नहीं, गैस है। ये ओजोन गैस कहाँ पाया जाता है बोलो? ये आपका पृथ्वी, अर्थ, यहां पे तुम खड़े हो, और मुंडी से तकरीबन 100 किलोमीटर ऊंचाई पे एक लेयर है। क्या है? एक लेयर है इस तरीके का। इस लेयर को हम लोग कौन सा लेयर बोलते हैं? O3 यानी ओजोन लेयर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ओजोन लेयर। होता क्या है कि सूरज है और सूरज से खतरनाक तरीन रेडिएशन निकलता है, मतलब आपका व्हाइट लाइट तो निकल ही रहा है, व्हाइट लाइट निकल रहा है, समझ पा रहे हो बात को? और साथ साथ में कौन सा लाइट निकल रहा है? बोलो, वॉयलेट लाइट भी निकल रहा है। कौन सा? वॉयलेट लाइट। ये वॉयलेट लाइट जो है तुम्हारा हालत खराब कर देगा। तो ओजोन लेयर क्या करता है? बोलो, वॉयलेट लाइट को एब्जॉर्ब कर लेता है, रोक लेता है। क्या ये कहाँ चले, यहाँ प्रिय लोग हैं नीचे में, तुम ऊपर ही में हो तो ऊपर ही में वो रोक देता है। और केवल किसको अलाउ कर देता है? केवल व्हाइट लाइट ही क्या हो रहा है, एंटर हो रहा है। समझ पा रहे हो? लेकिन हम लोग इतना से नहीं रुकते हैं। ओजोन लेयर फाड़ दिए, सीएफसी का इस्तेमाल कर लिए, हजार्डियस गैस का इस्तेमाल कर लिए, पर, प्रदूषण फैला लिए, क्या हो गया? बोलो, ओजोन लेयर को आपने क्या कर दिया? छेदा कर दिया ओजोन लेयर में। ये हो गया छेदा, छेद कर दिए। अब क्या होगा? बोलो, व्हाइट लाइट तो जैसा आ रहा था वो भी आएगा, साथ में कौन सा आ जाएगा? साथ में वॉयलेट लाइट भी तुम्हारे ऊपर पड़ा पड़ा, स्किन जल गया, स्किन जल गया, बहुत ज्यादा एनर्जी होता है, पढ़े हो ना, विबजियोर पढ़े थे ना, वॉयलेट लाइट वेवलेंथ उसका कम होता है, छोटा वेवलेंथ होता है, फ्रीक्वेंसी बहुत ही ज्यादा होता है, तो एनर्जी क्या होगा उसमें? बहुत ज्यादा होगा, तगड़ा एनर्जी वॉयलेट लाइट में। स्किन का रप्चर, स्किन का टेक्सचर क्या कर दिया? खराब कर दिया, कैंसर हो गया। कौन सा कैंसर? स्किन कैंसर। तो खराब चीज है, इसीलिए ओ थ्री का होना जरूरी है। समझ पा रहे हो बात को? ध्यान दीजिए। भरता रहता, भर, भर भी गया है, मतलब कुछ हिस्सा में भरा है, कुछ जगह पे जो है टेम्परेचर भी तो बढ़ाएगा ना, टेम्परेचर भी अर्थ का क्या करेगा? बढ़ाएगा, ग्लेशियर पिघलेगा। वो तो शुक्र मनाइए कि अर्थ का जो पोल्स है, ये अर्थ है, अर्थ का पोल्स है, जहां पे सबसे ज्यादा क्या है? बर्फ है, अर्थ का पोल्स, ये साइबेरिया और अंटार्कटिका पे।
समझ पा रहे हो? तो ये बर्फ है, क्या है? बर्फ। सूरज का जब रोशनी पड़ता है, किसका रोशनी? सूरज का जब रोशनी पड़ता है तो व्हाइट लाइट क्या है? व्हाइट लाइट क्या है? व्हाइट। और बर्फ भी क्या है? व्हाइट। तो व्हाइट व्हाइट के ऊपर जब पड़ता है तो लाइट एब्जॉर्ब नहीं करता है। क्या होता है उसको? व्हाइट लाइट, व्हाइट कलर क्या कर देगा? व्हाइट कलर जो उसको वापस एटमॉस्फेयर में रिफ्लेक्ट कर देता है। क्या कर देता है? रिफ्लेक्ट। तो होता क्या है कि वहां पे हरियाली उगता रहता है। क्या उगता रहता है? हरियाली। तो ग्रीन कलर, तो ग्रीन के कलर के ऊपर व्हाइट लाइट पड़ेगा तो क्या होगा? एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा। तो ग्रीन घास उगता है, लेकिन उस घास को जो है उगने नहीं देता। एक जानवर है, हिरन जैसा एक जानवर है, ठीक है ना? हाँ, हिरन जैसा जानवर वो क्या करता है? चरते रहता है। क्या करता है? चरते रहता है। तो चर के वापस उसको क्या कर देता है? वापस जो है सब सफेद हो जाता है। वापस से क्या होता है? बर्फ के वजह से बोलो सफेद हो जाता है। तो लाइट पड़ा क्या हो गया? रिफ्लेक्ट हो गया। इतना ज्यादा वो तादाद में रहता है सब हिरन, जो सब चर जाता है सब इलाका। आ, पता चला एक इलाका में चरा और दूसरा इलाका में क्या हो गया? जम गया फिर घास। वो तो बैल बुद्धि होता है सब, जो रेनडियर है। तो क्या होता है, इस एरिया में चर के खत्म कर दिया। तो उस सबको हाँकने के लिए भेड़िया भी रखा गया है। क्या रखा गया है? भेड़िया कुदरती है। तो भेड़िया सब दौड़ाता है सब, दौड़ के वो फिर वहां कहाँ भागता है? उस इलाके पे भागता है जहां पे हरियाली ज्यादा है। फिर वहां भगाया, भेड़िया खा भी लेता है सब, वो भी सबका काम हो गया। वहां गया तो फिर वहां पे चरेगा, फिर उसको क्या करेगा? वहां पे भी सफेद होगा। तो सूरज मामा का रोशनी गिरता रहता है और रिफ्लेक्ट होता रहता है। नतीजा ये होता है कि आपका टेम्परेचर नहीं बढ़ता है। नहीं तो पता गेस करो कि लाइट पड़ रहा है लेकिन ट्रैप हो गया, वो सफेद बर्फ होता है, लाइट रिफ्लेक्ट कर रहा है। अगर वो रिफ्लेक्ट नहीं करे वहीं हो तो क्या होगा? बर्फ पिघलेगा। बर्फ अगर पूरा पिघल गया, खाली ऊपर का अगर बर्फ पिघल गया तो पता है क्या कंडीशन होगा? बोलो, देवरिया तक समुंदर आ जाएगा। कहां तक? देवरिया तक समुंदर आ जाएगा। समझ पा रहे हो?
देख पा रहे हो क्या होगा? हाँ, पूरा अगर ग्लेशियर पिघल गया तो वो पूरा जो ब्लू ब्लू में जो हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है वो सब क्या हो जाएगा? पानी के अंदर। हम भी लोग हैं क्या? समझ पा रहे हो? हाँ, तो ये चीजें हैं। तो ऊपर वाला देखो कितना बेहतरीन तरीके से डिजाइन करके रखे हुआ है, समझ पा रहे हो? Perfect designing of God. God से बढ़िया इंजीनियरिंग किसी के पास नहीं है, है कि नहीं? और आप गॉड के कामों में बाधा डालिएगा तो परिणाम आपको भुगतना पड़ेगा। खैर, ओजोन का स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं, ध्यान दीजिएगा। यहां पे समझना, ओ थ्री क्या है? ओ थ्री तीन ऑक्सीजन है बाबू, कितना ऑक्सीजन है? तीन। सबका ऑक्टेट क्या करना है? कंप्लीट करना है। ऑक्सीजन के चारों तरफ कितना होता है? छह इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसके वैलेंस सेल में। अब ध्यान दीजिएगा, इससे सात हो गया क्या? एक और डबल मार देंगे तो क्या हो जाएगा? आठ हो जाएगा क्या? ये भी कितना हो गया? तो मुंह ताकेगा, हैं? क्या करना पड़ेगा बोलो? ये सात एक इनको दे दिया गया, कितना हो गया? ये भी सात हो गए। इनको जरा चेक करो कितना हो गया, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, ये भाई साहब आठ हो गया। अब अगल बगल सात, नेताजी खुश हैं, चमचा दोनों दुखी कि अपने आठ बना लिया, हम लोग कहाँ गए? सात सात हो गए, दुखी हैं हम लोग, नेताजी कुछ करिए, तो नेताजी जुगाड़ लगाएंगे, ऐसा कुछ हो जाए मेरा भी काम हो जाए, अब मेरा चमचा सब भी क्या हो जाए, वो भी खुश हो जाए। नहीं तो नेताजी तभी नेताजी हैं जब चमचा सब क्या कर रहा है, उनका जय हो जय हो कर रहा है। आज चमचा भाग जाए सब, नेताजी किसी लायक रहेंगे? किसी लायक नहीं रहेंगे। अच्छा, मैक्सिमम चमचा, चमचा जो है जाहिल जपाट रहता है, तो इसीलिए नेतवा सब चाहता है कि पब्लिक जो है पढ़ाई लिखाई नहीं करे। एक तो फिल्म था ना खाकी, मतलब वो खाकी बिहार चैप्टर, नेटफ्लिक्स पे एक फिल्म आया था, उसमें देखो रवि किशन वहाँ बैडमिंटन खेल रहा होता है, तो कोनो आता है कि लड़की के शादी है तो उसमें मदद कर देता है, कोई गांव का कुछ काम है उसमें मदद कर देता है। एक तो आदमी आता कहता है कि बाबू को पढ़ा रहे हैं, आए पढ़ाई लिखाई क्या होगा, जानता है कि पढ़ लिख लेगा तो फिर मेरे छत्र छाया से बोलो बाहर चला जाएगा, सोच, सोचने समझने की शक्ति उसको आ जाएगी। तो नेताजी कुछ कोशिश करेंगे कि छोड़ के ना भागे, ये भी साथ है, ये भी साथ है। तो नेताजी कहेंगे कि एक काम करो, तुम डबल बॉन्ड बना लो मेरे साथ। क्या बना लो? Double bond. इसका कितना हो गया? आठ हो गया। लेकिन नेताजी का कितना हो गया? नेताजी का नौ हो गया है। कितना हो गया है? नौ। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ। नेताजी का नौ है। नेताजी का हालत टाइट। और चमचा का कितना है? चमचा का सात है। तो नेताजी कहेंगे अपने एक इलेक्ट्रॉन से, क्या कहेंगे अपने एक इलेक्ट्रॉन से? एक काम करो, तुम चल जाओ बाबू के पास और यहां आ जाओ। कहां जाओ? कहां थे ये?
यहाँ पे था ना, यहाँ से इसको ट्रांसफर करा दिया कहाँ पे, यहाँ पे ट्रांसफर करा है। यहाँ से जैसे ही ट्रांसफर हुआ यहाँ पे कौन सा चार्ज आ गया, प्लस, और यहाँ आया तो क्या हो गया, नेगेटिव आ गया, समझ पा रहे हो। और अब ऑक्टेट को जरा देखो कितना हो गया, आठ हो गया क्या, नौ था एक निकाल दिया, आठ हो गया, ये सात था एक आ गया, कितना हो गया, इनके पास भी जो है आठ हो गया। समझ पा रहे हो। ये वीडियो जो है, ठीक है ना, इस वीडियो को क्लिप काट करके देखते रहिएगा कैसे उड़ा करके यहाँ पे लाए हैं, समझ पा रहे हो, और किस तरीके से यहाँ प्लस हो गया और किस तरीके से यहाँ पे नेगेटिव हो गया, समझ पा रहे हो बात को। तो ये होता है ओजोन का स्ट्रक्चर और बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर होता है। कोई दिक्कत यहाँ पे कैसे किया गया, रिपीट कर दें ये क्लियर हो गया है। एक बार फिर से वीडियो जो है उसको प्ले कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब अगले पे आ जाते हैं, अगला क्या है, एच एन ओ थ्री, इसको बाबू बोलते हैं नाइट्रिक एसिड। क्या बोलेंगे, नाइट्रिक एसिड बोलेंगे। समझ पा रहे हो बात को, क्या बोलेंगे, नाइट्रिक एसिड बोलेंगे। समझ पा रहे हो? तो जरा सा नाइट्रिक एसिड के ऊपर जरा सा काम करते हैं। तो देखो एच एन और फिर ट्रिपल बॉन्ड ओ, तीन ओ, सॉरी ट्रिपल बॉन्ड बोल रहे हैं, तीन ओ है। देखो आपका अगर नॉलेज चेक करना हो ना, आपका नहीं किसी टीचर का अगर हमको नॉलेज चेक करना हो ना, तो हम यही सब उससे ड्रॉ करवाएँगे। स्टूडेंट तो छोड़िए, किसके लिए, टीचर्स के लिए है। इंटरव्यू में पूछता है सब। कितना आदमी से हम पूछे हैं इंटरव्यू में, हवा पानी ज़्यादा बतियाया है, लॉजिक कम दिया है, कौको को बने हुए नहीं कर पाया है, अब पढ़ाना है उसको, समझ लीजिए क्या कंडीशन है। यहाँ पे ध्यान दो, नाइट्रिक एसिड क्या है, नाइट्रिक एसिड कैसे बनाओगे, नाइट्रोजन को राजा बनाओ बीच में, पाँच होता है क्या, पाँच होता है। ऑक्सीजन कितना चेला है बोलो, ऑक्सीजनवा है ना, बोलो ऑक्सीजनवा है, ऑक्सीजनवा कितना होता है ऑक्सीजनवा का, छह आउटर में कितना, तीन है ना, एक ऑक्सीजनवा यहाँ आ गया और एक ऑक्सीजनवा यहाँ पे दा दिए। कोई दिक्कत यहाँ पे, कोई प्रॉब्लम? चलो अब ये नाइट्रोजन चाचा है, इसका दो ठो कंप्लीट करा लो पहले ही, कितना हो गया इसका, आठ हो गया, कोई दिक्कत?
इनको दे दिए कितना हो गया ये? सात। इनको दे दिए कितना हो गया ये? सात। इधर सात इधर सात, इनका आठ हो गया। और नाइट्रोजन? नाइट्रोजन का एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ और ये नौ हो चुका है। नाइट्रोजन का ऑलरेडी क्या हो चुका है? ऑलरेडी नौ हो चुका है। हालत इनका टाइट हो गया है। आई सात गो, इसके पास भी सात गो। कहेगा कि ओजोन को देखिए, नाइट्रोजन साहब ओजोन को देखिए, अपना एक इलेक्ट्रॉन दिलदारी करके क्या कर दिया, इसको दे करके इसका ऑक्टेट करवा लिया, उससे डबल बॉन्ड बनवा लिया। आप भी कुछ वैसा ही करिए। तो कहेगा कि ठीक है करते हैं, कुछ प्रबंध करेंगे, आप निश्चिंत रहिए, टेंशन मत लीजिए। तो नाइट्रोजन कालीन भैया की तरह प्रबंध कर दिए इनका, इनके पास आ गया उड़ के। यहां आते ही क्या हो गया, यहां पे प्लस चार्ज आ गया। क्या आ गया बोलो? यहां प्लस चार्ज आ गया। कितना हो गया इसका? आठ इलेक्ट्रॉन हो गया क्या? इसके पास माइनस आ गया, कितना हो गया इसका? इसका भी आठ हो गया आया है तो एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, सात था पहले, उड़ के आ गया आठ, तो इनका भी आठ कंप्लीट हो गया। आठ आठ आठ, आई मुंह ताक रहा अभी भी। तो हमारा क्या? तो हम कहेंगे हाइड्रोजन है क्या? एक ठो, एक हाइड्रोजन है, इसके पास लेके आए। इसको डुएट चाहिए, इसको ऑक्टेट चाहिए। क्या करेंगे? इस तरीके से बना देंगे। ये डुएट कंप्लीट कर लिया और इसके साथ जुड़ गया तो क्या हो गया इसका? ऑक्टेट कंप्लीट हो गया। कोई दिक्कत यहाँ पे? तो ये भी बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। बैक करके ये वापस से क्या करना है आपको, वीडियो देखना है। कोई दिक्कत यहाँ पे? अगला NO3 minus, अगला क्या है बाबू? NO3 minus, NO3 minus है। क्या है? नाइट्रोजन है, और क्या है आपके पास? ऑक्सीजन है, और एक इलेक्ट्रॉन को आप क्या कर रहे हो? ऐड कर रहे हो। क्या कर रहे हो? ऐड कर रहे हो इलेक्ट्रॉन को। क्या होगा बताओ? ये नाइट्रोजन कितना है नाइट्रोजन का? पांच है। कोई दिक्कत? वहां यहां पे देखो, यहां पे एक हाइड्रोजन था और वहां पे वही सारी चीजें हैं। क्या है यहाँ पे? एक इलेक्ट्रॉन है। बहुत लोग का, बहुत लोग माइंड में समझ गए होंगे कि क्या करना होगा। यहां ऑक्सीजन है, क्या है? यहां पे ऑक्सीजन है, कितना इलेक्ट्रॉन बाबू? छह है। यहां पे बता दो कितना? छह। यहां पे बता दो, यहां पे भी छह है। ये देखो, ये ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, इसको सात, इसको भी सात, इनका क्या हो गया? नौ हो गया। हालत खराब हो गया। क्या होगा? कहेगा कि तू जा रे, यहां आ गया, क्या हो गया? यहां माइनस और यहां पे प्लस, लेकिन ऑक्टेट क्या हो गया? ऑक्टेट कंप्लीट हो गया।
कोई दिक्कत? अब क्या बचा इनके पास, कितना है? सात है। क्या होगा? एक तो बचा है क्या? इनको लाके हम यहाँ धर दिए, कितना हो गया इनका? माइनस आ गया, लेकिन ऑक्टेट कंप्लीट हो गया। नाइट्रोजन में पूछा जाता है कि कितना नेगेटिव चार्ज है। स्ट्रक्चर देख के तो तुमको लगेगा कितना है, एक है, लेकिन अंदर में जब स्ट्रक्चर बनाओगे तो कितना दिखाई देगा? दो नेगेटिव चार्ज दिखाई देगा और एक पॉजिटिव। ओवरऑल क्या होगा? एक पॉजिटिव एक नेगेटिव कैंसिल, तो ओवरऑल चार्ज कितना दिखता है? एक नेगेटिव दिखता है। समझ पा रहे हो बात को? कोई प्रॉब्लम? हालांकि फॉर्मल चार्ज जब पढ़ाएंगे तो आपको डिटेलिंग्स देंगे। छापो, कहां से छापना है? यहां से ना। चलो आज का लेक्चर बाबू बहुत ही ज्यादा।